नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूँ अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर। रियो Olympic में PV Sindhu ने बढ़ाया भारत का मान, रजत पदक पर कब्जा करके रचा इतिहास। सिंधु को बधाई देने की लगी होड़, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने भी दी शाबाशी। कश्मीर में पैलेट गन पर पाबंदी के मामले में हाईकोर्ट में आज सुनवाई। सीआरपीएफ ने पैलेट गन का इस्तेमाल जारी रखने की वकालत की, प्रतिबंध लगाने पर ज्यादा मौतें होने का किया दावा। सीमा पार आतंकवाद पर वार्ता के भारत के प्रस्ताव को पाक ने किया नजरअंदाज। कश्मीर मसले पर बातचीत के लिए इस्लामाबाद आने का दिया न्योता। कश्मीर में हालात का मुआयना करने की मांगी इजाजत। बलूचिस्तान की एक छात्र नेता ने रक्षाबंधन के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी को बनाया भाई। बलूचिस्तान का मसला अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर उठाने का किया अनुरोध। और उत्तर प्रदेश में गांधी परिवार के गढ़ में सेंध लगाने की तैयारी। बीजेपी ने रायबरेली और अमेठी में रोड शो करने की तैयारी में जुटी। प्रधानमंत्री मोदी करेंगे रैली की अगुवाई। स्वतंत्रता दिवस के मौके पर पीएम नरेंद्र मोदी के लाल किले की प्राचीर से बलूचिस्तान और पाक अधिकृत कश्मीर के लोगों को धन्यवाद दिए जाने के बाद इस इलाके से ताल्लुक रखने वाली एक स्टूडेंट ने अपना मैसेज भेजा है। करीमा बलोच नाम की इस स्टूडेंट लीडर ने रक्षाबंधन के मौके पर भेजे गए अपने संदेश में मोदी के प्रति आभार व्यक्त किया। बलूच स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन करीमा बलूच का एक वीडियो एक्टिविस्ट तारिक फतेह ने अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट किया है। इस वीडियो में करीमा ने मोदी से कहा कि वह उन महिलाओं के भाई बन जाएँ जिन्होंने पाकिस्तानी सेना के जुल्मों का शिकार हुए अपने भाई खो दिए। करीमा ने यह भी दरखास्त किया कि मोदी बलूच लोगों की परेशानियों को अंतर्राष्ट्रीय मंच पर रखे। भारत में खतरा चारों तरफ से है। पाकिस्तान जहाँ देश की आंतरिक सुरक्षा को नुकसान पहुँचाने की कोशिश में जुटा है, तो दूसरी तरफ चीन भी भारत की बढ़ती हुई ताकत और विदेश में बढ़ रहे असर से परेशान है। चीन अपने इलाके में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के उस पार जहाँ अपनी सैन्य ताकत में इजाफा कर रहा है, वैसे में भारत ने भी चीन के खिलाफ एक अभेद दीवार बना ली है जिसको चीन किसी भी कीमत पर तोड़ नहीं सकता। इसी सिलसिले में पहली बार अरुणाचल प्रदेश के पस्सी घाट में सुखोई 30 उतरा गया है। इसी सिलसिले में पहली बार अरुणाचल प्रदेश के पस्सी घाट में सुखोई 30 उतारा गया है। पस्सी घाट चीन सीमा से मात्र 80 किलोमीटर दूर है। इसका मतलब ये हुआ कि भारत सरकार किसी भी कीमत पर पाकिस्तान या फिर चीन सीमा सुरक्षा से कोई समझौता नहीं करना चाहती। मोदी सरकार ने ट्विटर के बाद अब फेसबुक पर ज्यादा एक्टिव रहने का प्लान बनाया है। हर मंत्रालय से कहा गया है कि वो फेसबुक के जरिए लोगों से जुड़े।
ऐप बनाएँ और मंत्रालय के कामकाज की अपडेट जल्द से जल्द अपलोड करें। सरकार का मानना है कि आज भी युवा ट्विटर से ज़्यादा फेसबुक पर एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। खासकर किसी भी घटना पर प्रतिक्रिया सबसे पहले फेसबुक पर आती है, चाहे वीडियो वायरल करना हो या किसी मुद्दे पर मत बनाना। इसलिए अब सरकार के खिलाफ किसी भी मुद्दे पर नकारात्मक माहौल को सकारात्मक बनाने के लिए मंत्रियों को सक्रिय होने की सलाह दी गई है। विदेश मंत्रालय ने सीधे फेसबुक पर सवाल जवाब के लिए पेज बना दिया है। बाकी ज़िम्मेदारी सूचना और प्रसारण मंत्रालय को दी गई है। भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संस्कृति मंत्रालय के अतुल्य भारत कैंपेन के नए ब्रांड एम्बेसडर होंगे। पीएम मोदी से पहले फ़िल्म स्टार आमिर खान इस कैंपेन के ब्रांड एम्बेसडर थे। पीएम मोदी कैंपेन के तहत बनाए जाने वाले वीडियो में भारत के विभिन्न पर्यटन स्थलों का प्रचार करते नज़र आएँगे। संस्कृति मंत्रालय ने इस कैंपेन के विज्ञापन फ़िल्म के लिए एक हफ़्ते के अंदर विचार मांगे हैं। कैंपेन के लिए आमिर खान का करार खत्म हो चुका था, जिसे मंत्रालय ने दोबारा बहाल नहीं किया। माना गया कि आमिर के एक कार्यक्रम में भारत छोड़ने संबंधी बयान देने के बाद मंत्रालय ने उन्हें दोबारा एम्बेसडर न बनाने का निर्णय लिया। हालाँकि मंत्रालय इससे इनकार करता रहा है। संस्कृति मंत्री महेश शर्मा पहले ही इस बात की तरफ़ इशारा कर चुके थे कि पीएम मोदी अतुल्य भारत के लिए सबसे अच्छे चेहरे हैं। सरकार ने जजों की नियुक्ति से जुड़ा मेमोरेंडम बनाकर चीफ जस्टिस को भेजा है। अब प्रधान न्यायाधीश और कॉलेजियम इस पर अंतिम फैसला लेगी। सरकार ने सुप्रीम कोर्ट की संविधान पीठ के फैसले के दायरे में एमओपी तैयार किया है। सूत्रों के मुताबिक नियुक्ति और ट्रांसफ़र की प्रक्रिया चल रही है। जजों की नियुक्ति और ट्रांसफ़र के मामले एमओपी के चलते नहीं रुके हैं। सुप्रीम कोर्ट के कॉलेजियम जजमेंट के बाद बावन जजों की नियुक्ति की गई है और हाईकोर्ट के 110 एडिशनल जजों को कंफर्म किया गया है। बताया जाता है कि 250 जजों की नियुक्ति और ट्रांसफ़र की प्रक्रिया चल रही है। जजों के सिलेक्शन के लिए रिटायर्ड या वर्तमान जज होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष केशव प्रसाद मौर्य ने प्रदेश सरकार पर विकास कार्य न करने का आरोप लगाते हुए कहा है कि यूपी सरकार केंद्र सरकार को गलत जानकारी उपलब्ध करा रही है। साथ ही ये भी आरोप लगाया है कि उत्तर प्रदेश में विकास के काम पूरी तरह से ठप है। यूपी सरकार के पास पैसे होते हुए भी गाँवों में बिजली नहीं पहुँच पाई है। केशव प्रसाद मौर्य ने आंकड़े देते हुए बताया कि ग्रामीण विद्युतीकरण योजना के तहत प्रदेश सरकार मात्र 22 परसेंट काम किया है। साथ ही ये भी आरोप लगाया कि केंद्र सरकार के लताड़ लगाने के बाद इतना काम हो पाया है। प्रदेश में बिजली घोटाले का आरोप लगाते हुए बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि इसकी सीएजी से जाँच होनी चाहिए। प्रदेश सरकार विकास विरोधी है, कई योजनाओं पर पैसा होने के बाद भी काम नहीं हो रहा है। मुलायम सिंह यादव के परिवार के भीतर घमासान की खबरों के बीच शिवपाल यादव ने मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से करीब डेढ़ घंटे तक मुलाकात की। मुलाकात के बाद शिवपाल यादव खुश नजर आए और कहा कि उनकी शिकायतों पर मुख्यमंत्री ने कार्रवाई करने का भरोसा दिलाया है और परिवार के भीतर कोई झगड़ा नहीं है। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि उनके खिलाफ साजिश करने वालों से मुलायम सिंह निपट लेंगे।
इस मुलाकात को इसलिए महत्वपूर्ण माना जा रहा था क्योंकि कुछ ही दिनों पहले शिवपाल यादव ने एक सार्वजनिक कार्यक्रम में ये कहकर सनसनी फैला दी थी कि जब अधिकारी तक उनकी बात नहीं सुन रहे तो मंत्री रहने का क्या मतलब है। बात तब और आगे बढ़ गई जब खुद मुलायम सिंह ने कह दिया कि शिवपाल के साथ साजिश हो रही। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आने वाले वक्त में 2017 में होने वाले उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को ध्यान में रखते हुए गांधी परिवार के गढ़ में रैली कर सकते हैं। ये रैली कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी के संसदीय क्षेत्र रायबरेली या फिर कांग्रेस के उपाध्यक्ष राहुल गांधी के क्षेत्र अमेठी में की जा सकती है। मिली जानकारी के मुताबिक भारतीय जनता पार्टी इसकी तैयारियों में भी जुट गई है। बीजेपी की तरफ से ये रैली सोनिया गांधी के वाराणसी में किए गए रोड शो का जवाब होगी। बीजेपी ने इसके लिए अमेठी और रायबरेली दोनों ही जगह के जिले अध्यक्षों को दिल्ली बुलाया गया था। रैली के कार्यक्रम को अगस्त के अंत तक तय कर लिया जाएगा। सिक्किम में तीस्ता नदी की सहायक नदी कनका पर एक कृत्रिम झील बन जाने से निचले इलाकों पर अचानक बाढ़ आने का खतरा बढ़ गया है। सेंट्रल वाटर कमीशन यानी सीडब्ल्यूसी ने पहाड़ों में लैंडस्लाइड की वजह से कनका नदी के रास्ते में रुकावट आने से झील के खतरे पर एक रिपोर्ट तैयार की है। इस रिपोर्ट के मुताबिक कनका नदी पर बनी कृत्रिम झील में बहुत भारी मात्रा में पानी जमा हो रहा है और इस पर बने अवरोध के फटने से कनका और तिस्ता नदी में पानी का स्तर बहुत तेजी से 4.5 मीटर से ऊपर तक चढ़ जाएगा। सीडब्ल्यूसी की टीम ने कनका नदी पर बनी इस कृत्रिम झील से उत्पन्न खतरे का आंकलन किया है और अपनी रिपोर्ट सिक्किम सरकार, एनडीएमए और एनएचपीसी को सौंप दी है। इस रिपोर्ट में इस बात का आकलन किया गया है कि कृत्रिम झील के अंदर कितना पानी जमा है, साथ ही इसमें कितनी तेजी से इजाफा हो रहा है। रियो ओलंपिक में महिला सिंगल्स बैडमिंटन के फाइनल में PV Sindhu को world number one Carolina Marin के खिलाफ हार का सामना करना पड़ा और वे भारत के लिए गोल्ड जीतने से वंचित रह गई। हालाँकि उनके खाते में सिल्वर आया है, जो अपने आप में भारत के लिहाज से एक रिकॉर्ड है। वह ओलंपिक में बैडमिंटन में सिल्वर जीतने वाली देश की पहली महिला बन गई है। उनसे पहले देश की सभी चार महिला खिलाड़ियों ने ओलंपिक में ब्रॉन्ज ही जीता था। मारिन ने सिंधु को 19-21, 21-12 और 21-15 से हराया। पहले गेम में सिंधु ने शानदार खेल दिखाते हुए वापसी की थी और जीत दर्ज कर ली थी, लेकिन वह दूसरे और तीसरे सेट में वर्ल्ड नंबर वन खिलाड़ी का सामना नहीं कर पाई। हर तरफ PV Sindhu के नाम की धूम है। ब्राजील में चल रहे इकतीसवें रियो ओलंपिक में सिंधु ने silver medal जीतकर इतिहास रचा। सिंधु अपनी इस कामयाबी पर बेहद खुश है। सिंधु का ये पहला ओलंपिक था और उन्होंने अपने पहले ओलंपिक में इतिहास रच दिया। अपनी इस शानदार जीत के बाद सिंधु ने कहा कि मुझे गर्व है कि मैं ओलंपिक में रजत पदक जीत सकी। हाँ, स्वर्ण इससे काफी बेहतर होता, लेकिन मैं अच्छा खेली। भारतीय बैडमिंटन संघ ने PV Sindhu को 50 लाख और कोच गोपीचंद को 10 लाख रुपए देने की घोषणा की है। सिंधु की कामयाबी पर गोपी ने कहा कि उन्हें अपनी शिष्य पर नाज है। पूरे टूर्नामेंट में सिंधु ने जबरदस्त खेल दिखाया और वो एक बहुत बड़ी खिलाड़ी बन गई है। उन्होंने कहा, सिंधु ने मैच हारा नहीं, सिल्वर जीता है। जम्मू कश्मीर में पैलेट गन के इस्तेमाल पर रोक लगाने वाली याचिका पर आज सुनवाई होगी। इससे पहले सीआरपीएफ ने जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट से कहा है कि भीड़ पर काबू पाने के उपाय के तौर पर अगर पैलेट गन पर रोक लगाई जाती है तो मुश्किल हालात में जवानों को मजबूरन गोलियां चलानी पड़ेगी, जिससे और ज्यादा मौतें हो सकती है। हाईकोर्ट को दिए गए हलफनामे में सीआरपीएफ ने कहा है, सीआरपीएफ के पास मौजूद विकल्पों में से अगर पैलेट बंदूक हटा लिया जाता है तो कठिन परिस्थितियों में सीआरपीएफ के जवानों को राइफल से गोली चलानी पड़ेगी। इससे और ज्यादा मौतें होने की आशंका है। ये याचिका हाईकोर्ट के बार संघ ने 30 जुलाई को दायर की थी। सीआरपीएफ और बीएसएफ ने अपने जवाब में दे दिया है, लेकिन राज्य सरकार की ओर से अभी जवाब दाखिल नहीं किया गया है। कश्मीर में अशांति के बीच सेना ने कल कहा कि स्कूल टीचर के मारे जाने जैसी घटनाओं को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। बुधवार देर रात सेना की कार्रवाई में 32 वर्षीय एक स्कूल टीचर की मौत हो गई। सेना के वरिष्ठ अधिकारियों ने इस मामले में नाराजगी जताई है और कहा कि इस तरह की कार्रवाई को मंजूरी नहीं दी गई है। ये अनुचित है, कोई इसका समर्थन नहीं करता है और इसे बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इस घटना की जांच के आदेश दे दिए गए हैं। ये घटना श्रीनगर से करीब 40 किमी दूर पुलवामा जिले की है। आरोप है कि महिला टीचर को बुरी तरह से पीटा गया, जिससे उसकी मौत हो गई। पुलिस ने भी मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी है। सीमा पार आतंकवाद पर वार्ता के भारत के प्रस्ताव को नजरअंदाज करते हुए पाकिस्तान ने कल विदेश सचिव एस जयशंकर को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के अनुसार कश्मीर मुद्दे पर चर्चा के लिए इस महीने के अंत तक इस्लामाबाद आने का न्यौता दिया। पाकिस्तान ने कश्मीर में मानवाधिकार उल्लंघनों का आरोप लगाते हुए कहा कि उन्हें तत्काल खत्म किया जाना चाहिए और पाकिस्तानी डॉक्टर तथा पैरामेडिक्स कर्मियों को कश्मीर की यात्रा करने देने की अनुमति मांगी है। पाकिस्तान विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता ने कहा कि उसके विदेश सचिव एजाज अहमद चौधरी ने सीमा पार आतंकवाद पर वार्ता के लिए जयशंकर के प्रस्ताव पर जवाब दिया है। जवाब इस्लामाबाद में चौधरी द्वारा भारतीय उच्चायुक्त गौतम बवाले को सौंपा गया। सोशल मीडिया यानी आतंक का नया नेटवर्क। आतंकवाद ने पिछले कुछ सालों में सोशल मीडिया को अपना हथियार बनाया है। आतंक के आका अपना नेटवर्क बढ़ाने के लिए फेसबुक से लेकर ट्विटर तक का भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं। इसी के चलते ट्विटर ने बड़ी कार्रवाई करते हुए लाखों संदिग्ध ट्विटर अकाउंट बंद कर दिए हैं। ट्विटर के अधिकारियों ने आधिकारिक तौर पर इस बात की पुष्टि की है। सोशल मीडिया साइट ट्विटर ने आतंक के खिलाफ इस वर्चुअल वर्ल्ड में बड़ी कार्रवाई की है। ट्विटर ने पिछले छह महीनों में लगभग ढाई लाख संदिग्ध ट्विटर अकाउंट्स पर नकेल कसी है। दरअसल ट्विटर ने इन अकाउंट्स के कंटेंट पॉलिसी के खिलाफ होने की बात कहते हुए इन्हें बंद कर दिया है।
ट्विटर अधिकारियों ने बताया कि उन्होंने स्पैम फाइटिंग टेक्नोलॉजी की मदद से आतंकी गतिविधियों को बढ़ावा दे रहे इन अकाउंट्स की पहचान की, जिसके बाद इन अकाउंट्स को ट्रेस कर डीएक्टिवेट कर दिया गया। भारत के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री किरेन रिजिजू ने कहा है कि हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में दो बार चीनी सेना द्वारा अतिक्रमण किए जाने की खबर है। प्रदेश के पासीघाट एडवांस लैंडिंग ग्राउंड का उद्घाटन करने के बाद रिजिजू ने संवाददाताओं से कहा कि पहली घटना 22 जुलाई को सुदूर इंजवा ज़िले के किबिथू में हुई, जबकि दूसरा अतिक्रमण भी जुलाई में ही तवांग ज़िले के थंगसा में हुआ। रिजिजू ने कहा, हमें इसे घुसपैठ नहीं कह सकते, बल्कि ये अतिक्रमण था क्योंकि चीनी सेना वास्तविक नियंत्रण रेखा से लगते क्षेत्र को अपना समझ वहाँ आ गई। रिजिजू ने पत्रकारों को बताया कि जब किबिथू से आईटीबीपी ने इस मामले की खबर भेजी, तब केंद्र ने उसका सत्यापन किया और पाया कि ये बस अतिक्रमण की घटना है। इस न्यूज़ बुलेटिन में फ़िलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी से। नमस्कार।